Hello friends, welcome to the Devgun classes, the educational and professional classes for all. Government exam की प्रिपरेशन करने वाले कैंडिडेट्स हों या स्कूल के स्टूडेंट्स हों, ये Science सीरीज सभी के लिए बहुत ज़्यादा ही बेनिफिशियल है क्योंकि NCERT के रेफरेंस है, सारे पॉइंट्स NCERT के इंक्लूड किए गए हैं। तो जो गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करने वाले कैंडिडेट्स हैं उनके लिए भी बेनिफिशियल है और स्कूल स्टूडेंट्स के लिए तो है ही। आज हम लोग जो है class 8 का chapter 13 जिसका नाम है sound, उसको करने वाले हैं। आज हम जानेंगे sound के इंटरेस्टिंग फिनोमेना जो आपको पहले नहीं पता होंगे। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं।
कवर करने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम पढ़ेंगे sound के बारे में और वो होती है, फिर हम वॉइस बॉक्स के बारे में पढ़ेंगे, sound need a medium, human ear, characteristics of sound, audible, inaudible sound, noise and music, noise pollutions क्या होते हैं, हार्म्स पढ़ेंगे नॉइज पोल्यूशन के, एंड लास्ट में हम पढ़ेंगे measurement to limit noise pollution. तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले देखिए, आप अपने चारों तरफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ sound सुनते हैं। sound वो म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट का हो गया या व्हीकल्स के sound हो गए या ह्यूमन बीइंग का sound हो गया। आप अपने चारों तरफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ sound सुनते हैं। तो ये sound क्या है, ये sound कैसे प्रोड्यूस होता है, इसके क्या फीचर्स होते हैं, तो यही हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। कुछ साउंड्स आपको सुनने में प्लेजेंट लगते हैं, यानी आपके कानों को अच्छा महसूस होता है, और कुछ sound जो है आपको इरिटेट करते हैं। तो ये सब क्या है, एक एक करके हम देख लेते हैं। तो देखिए, sound, sound is a form of energy. Sound एक एनर्जी है, किसके जैसे? हीट की तरह, लाइट की तरह, पोटेंशियल एनर्जी की तरह, काइनेटिक एनर्जी की तरह। तो sound भी एक टाइप की क्या है, एनर्जी है, जो क्या करती है, sensation of hearing in our eyes, जो हमें महसूस कराती है कि हम सुन सकते हैं। sound वो सेंसेशन है जो हमें फील कराती है कि हमें सुनाई देता है। ठीक है, sound जो है help us to communicate with each other. वो sound ही है, हमारी जो आवाज़ है वो क्या है, वो sound ही है। वो आवाज़ ही हम इस्तेमाल करते हैं एक दूसरे से बात करने के लिए। तो sound क्या है, मीडियम है कम्युनिकेट करने का। ठीक है, अब देखिए sound का प्रोडक्शन कैसे होता है। जो सबसे पहला पॉइंट है, sound is produce due to the vibration of object. Object क्या है, कोई भी चीज, उसकी वाइब्रेशन से क्या होता है, sound प्रोड्यूस होता है। तो अब ये चीज क्या है, तो देखिए फॉर एग्जाम्पल कि हम एक म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट ले लेते हैं, हम फ्लूट को ले लेते हैं, बांसुरी को ले लेते हैं। तो ये क्या है, ये ऑब्जेक्ट है। इसके अंदर क्या होते हैं, छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं। तो जब भी इस फ्लूइड के पार्टिकल्स हिलेंगे, वाइब्रेट होंगे, आपस में टकराएँगे, तो ये क्या करेंगे, sound प्रोड्यूस करेंगे। तो sound बेसिकली क्या है, वाइब्रेशन ऑफ ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट में जो मूवमेंट होता है, ठीक है। मोशन ऑफ मटेरियल्स और ऑब्जेक्ट कॉज वाइब्रेशन। वाइब्रेशन किस वजह से होता है, मैंने अभी बताया, मटेरियल के अंदर जो मोशन होता है, यानी उनके पार्टिकल में जो मोशन होता है, उससे वाइब्रेशन होता है, ठीक है। Vibration is a kind of rapid to and fro motion of an object a central position. It is also referred to as oscillation. आपने एग्जाम्पल, आपने एक पेंडुलम देखा होगा। पेंडुलम जो होता है, क्या होता है, पेंडुलम मूव करता है, इधर आता है, फिर पेंडुलम अपनी पोजीशन पे चला जाता है, फिर पेंडुलम इधर मूव करता है और फिर वापस अपनी पोजीशन पे आ जाता है। तो ये क्या है, ये टू एंड फ्रो है, यानी आगे एंड पीछे, आगे और पीछे होना किसी ऑब्जेक्ट का, जिससे क्या होता है, ऑब्जेक्ट में वाइब्रेशन प्रोड्यूस होती है और वो जो वाइब्रेशन है वो क्या प्रोड्यूस करती है, sound. और इसी वाइब्रेशन को हम ऑसिलेशन भी कहते हैं। एक और एग्जाम्पल इसका है स्विंग। जब हम बच्चे झूला झूलते हैं तो स्विंग पहले पीछे जाता है, फिर आगे अपने पोजीशन पे, फिर आगे आता है और फिर वापस अपनी पोजीशन पे, यानी कि टू फ्रो एंड वापस अपनी सेंट्रल पोजीशन पे। तो इसे हम बोलते हैं वाइब्रेशन या ऑसिलेशन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ह्यूमन में sound कैसे प्रोड्यूस होता है। हम जो बोलते हैं, ह्यूमन बीइंग जो बोलते हैं वो sound है। वो sound कैसे प्रोड्यूस होगा, तो देखिए जो ह्यूमन बीइंग है उसके नेक में यहाँ जो विंड पाइप होती है, उस विंड पाइप के जस्ट ऊपर यहाँ पे एक क्या होता है, वॉइस बॉक्स होता है, जिसको हम लैरिनेक्स भी कहते हैं। यही लैरिनेक्स, यही जो वॉइस बॉक्स है, ये क्या करता है, हमारे गले से आवाज निकालता है, जिससे हम दूसरों से बातें करते हैं। देखिए it is situated at the upper end of the wind pipe. हमें हमारी जो सांस की नली है उसके ऊपर होता है। और इस लैरिनेक्स के अंदर क्या होता है, टू स्ट्रेच मेम्ब्रेन्स, दो स्ट्रेच मेम्ब्रेन्स होते हैं। मैं अभी आपको इसका डायग्राम भी दिखाऊँगी। उस मेम्ब्रेन्स को वोकल कॉर्ड कहते हैं, जो लैरिनेक्स के साथ जुड़े होते हैं, ठीक है। और उन दोनों के बीच में एकदम नैरो स्लिट होती है, जगह खाली होती है। देखो मैं आपको यहाँ दिखाती हूँ। तो ये देखिए, ये जो है हमारे नेक का डायग्राम है, यहाँ जस्ट हमारा विंड पाइप और फूड पाइप होता है। ये जो है हमारा क्या है, वॉइस बॉक्स है, जिसको लेरिनेक्स बोलते हैं, अभी मैंने आपको बताया, ठीक है। और ये जो आप देख रहे हैं ये क्या है, वोकल कॉर्ड है। एक वोकल कॉर्ड यहाँ होगा, एक वोकल कॉर्ड यहाँ, टू पेयर्स होते हैं और इन दोनों के बीच में थोड़ी सी जगह खाली होती है एयर के लिए, ठीक है। तो देखिए अब sound प्रोड्यूस कैसे होता है, ये देखिए, muscles attach to the vocal cord, इन वोकल कॉर्ड्स के साथ मसल्स जो अटैच होती हैं, ठीक है, can make the cord tight और लूज। यही मसल्स इन कॉर्ड्स को खींच के टाइट कर देते हैं और लूज छोड़ के ढीला कर देते हैं। तो क्या होगा कि जब हमारे गले में वॉइस में, गले के अंदर हवा जाएगी तो ये हवा जो है इनसे, इन वोकल कॉर्ड से टकराएगी, टकराएगी यानी कि गला हमारा टाइट होगा और हम जो sound निकालेंगे, हमारे गले, हम जब बोलना स्टार्ट करते हैं तो वो जो sound है हमारे इन वोकल कॉर्ड से टकराती है और इनमें वाइब्रेशन होती है और यही वाइब्रेशन क्या करते हैं, sound प्रोड्यूस करते हैं जो हमारे गले से बाहर निकलती है। और जब मसल्स ढीले हो जाते हैं तो ये वोकल कॉर्ड लूज हो जाती हैं, तो हम बोलना बंद कर देते हैं। तो ये है हमारा क्या कि हम ह्यूमन बीइंग के गले में sound कैसे प्रोड्यूस होता है। जो वोकल कॉर्ड है वो टाइट होता है, एयर जब पास होती है तो वोकल कॉर्ड से टकराती है तो हमारे जो वोकल कॉर्ड है वाइब्रेट होता है और हमारे गले से sound प्रोड्यूस होती है जो बाहर आती है और हमें सुनाई देती है। तो sound जो है क्या है, प्रोपोगेशन ऑफ sound क्या है, sound को मीडियम चाहिए। हम जो आवाज़ बाहर निकालते हैं तो उस आवाज़ को बाहर आने के लिए, दूर दूर तक जाने के लिए मीडियम चाहिए। बिना किसी मीडियम के वो ट्रैवल नहीं कर सकता, यानी किसी रास्ते की जरूरत होती है उसको। The travelling of sound is called propagation. Sound का एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रेवल करना ही प्रोपोगेशन है। And sound is propagated by the to and fro motion of the particles. मैंने अभी बताया sound जो है ऑब्जेक्ट के अंदर जो मोशन होता है आगे पीछे जस्ट लाइक पेंडुलम, तो उससे क्या होता है, sound प्रोड्यूस होती है और, और प्रोपोगेट होती है, ठीक है। और मैंने अभी आपको बताया sound नीड अ मीडियम, किसी मीडियम के बिना वो एक जगह से दूसरी जगह पर नहीं जा सकती। तो क्या है, a medium is necessary for propagation of a sound wave, ठीक है। तो मीडियम क्या क्या हो सकते हैं, मीडियम सॉलिड हो सकता है, लिक्विड हो सकता है और गैस हो सकता है। तो सॉलिड का एग्जाम्पल देखिए, मैं आपको बताती हूँ कि तीन मीडियम है, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। और एक चीज और है कि मैंने आपको बताया sound को ट्रेवल करने के लिए मीडियम चाहिए, ठीक है, यानी कि किसी पाथ की जरूरत है, वो है सॉलिड, लिक्विड या gas. But sound can not travel in vacuum. Vacuum क्या है? वैक्यूम वो स्पेस है जहाँ पे कुछ भी नहीं है, इवन वहाँ पे क्या है, एयर भी नहीं होती है, नो एयर, नो एयर, ठीक है। तो वो, वो जगह, तो उस जगह पर sound कभी भी ट्रेवल नहीं करेगी, ठीक है। True vacuum refer to the complete absence of matter, कोई भी मैटर नहीं है ना, सॉलिड, लिक्विड, गैस, कोई भी मैटर नहीं है, तो कोई भी मीडियम नहीं है। तो so sound need a physical medium in order to propagate. तो वहाँ पे हम कितना भी बोलेंगे ना, वहाँ पे हमारी sound ना तो निकलेगी और ना दूसरों के कानों तक जाएगी। अब देखिए सॉलिड में sound कैसे प्रोड्यूस होगा, इसका एग्जाम्पल देखिए, डॉक्टर्स जब आपकी हार्ट बीट को, जब आपको चेक करते हैं, स्टेथोस्कोप से चेक करते हैं, तो क्या होता है, यहाँ से जो हार्ट बीट होती है, जो वाइब्रेशन होता है, वो इस स्टेथोस्कोप तक पहुँचती है और स्टेथोस्कोप के पार्टिकल्स वाइब्रेट होते हैं, तो वो sound यहाँ से कानों तक पहुँचती है। और कान से कैसे आगे पहुँचती है उसको हम अभी डिस्कस करेंगे कि हम सुनते कैसे हैं, वहाँ हमें पता चलेगा। सेकंड मीडियम है आपका लिक्विड। पानी के अंदर भी sound प्रोड्यूस होती है, प्रोपोगेट होती है, तभी तो एनिमल्स एक दूसरे से बात करते हैं और सिग्नल पास आउट करते हैं। Sound can propagate through air. Air का बेस्ट एग्जाम्पल तो हम सभी हैं। मैं आपसे बात करूँगी, आप मुझसे बात करेंगे, मैं आपकी आवाज़ सुन रही हूँ, आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं। कैसे सुन रहे हैं? क्योंकि हम दोनों के बीच में जो एयर है, जब मैंने बोला तो एयर के जो पार्टिकल से वाइब्रेट हुए, उन्होंने sound को एक जगह से दूसरी जगह पे यहाँ आप तक पहुँचाया और वो sound आपके कानों तक गई, ठीक है। तो अब देखिए ईयर्स कैसे ये sound सुनते हैं। मैंने बोला, हवा में वो एयर, अ, sound प्रोपोगेट हुआ, यानी कि ट्रैवल किया और आपके कान तक पहुँचा। अब आपके कानों ने कैसे उसको एज्यूम किया कि मैंने कुछ सुना है, तो वो देखिए। तो सबसे पहले देखिए, हाँ आपको मैं डायग्राम दिखाती हूँ। ये हमारे कानों का शेप है, ठीक है। तो देखिए सबसे, अ, स्टार्टिंग वाले, अ, हिस्से को बोलते हैं पिनल। अब देखिए यहाँ से sound आई एयर से इधर, ठीक है, और यहाँ से इसने ईयर का जो ये कैनल है, ये जो पाथ है, यहाँ से ट्रेवल किया, ठीक है। ये जो होता है आपका मिडल ईयर होता है, ठीक है, इसको मिडल ईयर बोलते हैं। ये आपका अपर होता है, ये आपका मिडल ईयर है, अ, ईयर है और ये आपका इंटरनल ईयर है, ठीक है, ये पोर्शन।
तो sound यहाँ से ट्रेवल किया, मिडल ईयर पे आया। मिडल ईयर पे आके जो है यहाँ पे ईयर ड्रम होता है, ईयर ड्रम, तो उस sound ने ईयर ड्रम पे स्ट्रक किया। इससे क्या हुआ, ईयर ड्रम वाइब्रेट होना चालू हुआ, ईयर ड्रम वाइब्रेट हुआ और वाइब्रेट होके उसने क्या किया, sound को जनरेट किया और आगे पहुंचाया। तो ये sound आपका कोचेलिया तक पहुंचा। कोचेलिया, इसने क्या किया, इसने जो sound को क्या है सिग्नल बना दिया और उस सिग्नल को हमारे ब्रेन तक, जो यहाँ से जाती है हमारे ब्रेन में, यहाँ पहुंचाई। और ये जो हिस्सा है ये हमारे गले से जुड़ा हुआ है, ठीक है, और ये जो हिस्सा है ये हमारे नोज से जुड़ा हुआ है, ताकि ना, नाक और मुंह दोनों से हम क्या करें, एयर को कंट्रोल कर सकें, जिससे कि हमें आवाज़ प्रॉपर सुनाई दे, ठीक है। तो ये हमारे ईयर का थ्री पार्ट्स होता है, अपर, मिडल और इंटरनल। अपर से पास किया, मिडल में ईयर ड्रम में वो sound प्रोड्यूस हुआ और इंटरनली वो जाके, अ, क्या हुआ, सिग्नल में ब-, कन्वर्ट हुआ, क्योंकि हमारा जो ब्रेन है वो सिग्नल से ही sound को सुनता है। सिग्नल में प्रोड्यूस हुआ और हमारे ब्रेन तक गया। तब हमारे ब्रेन ने देखा कि हाँ कोई आवाज़ प्रोड्यूस हुई है, ये आवाज़ इस चीज़ की है, और उसको इंटरप्रेट करके हमें बताता है कि हमने सुना, ठीक है। तो आपको समझ में आया होगा कि हम कैसे सुनते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड, आज के लिए इतना ही था। इसके बाद जितने भी हमारे टॉपिक sound से रिलेटेड रह गए हैं इसको हम अपने सेकंड पार्ट पर डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। Thanks for watching, keep smiling. Characteristics depend करती है, तो उसके जो है, अ, कैरेक्टरिस्टिक में सबसे पहला है एम्पलीट्यूड। एम्पलीट्यूड क्या है? In a sound wave, the maximum displacement associated with the particle constituting a wave is called amplitude. Amplitude क्या है कि जो sound की वेव है वो कितनी हाई, उसकी डिस्प्लेसमेंट कितनी ज़्यादा हो रही है वो एम्पलीट्यूड है। ये, ये जो पोजीशन है जितनी ज़्यादा हाई होगी एम्पलीट्यूड उतना ज़्यादा होगा, एलिवेशन जितना ज़्यादा होगा एम्पलीट्यूड उतना ही ज़्यादा होगा। ये जो क्र-, इसको क्रेस्ट बोलते हैं, ये वेव की लेंथ है, यहाँ से यहाँ तक एक वेव लेंथ कंप्लीट हो रही है, ठीक है। तो ये हाइट एम्पलीट्यूड है, जितनी ज़्यादा हाइट होगी sound उतना ज़्यादा, उसकी एम्पलीट्यूड उतनी ज़्यादा होगी और लेंथ जितनी कम होगी उसकी एम्पलीट्यूड उतनी कम होगी। अब इस एम्पलीट्यूड से क्या फ़र्क पड़ता है इसको हम आगे पढ़ेंगे। एम्पलीट्यूड की जो एसआई यूनिट होती है वो हमारी मीटर होती है, इसको हम मीटर में मेजरमेंट करते हैं।
सेकंड क्वालिटी आती है इसकी फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी क्या है? द नंबर ऑफ वाइब्रेशन, जिसको हम ऑसिलेशन भी बोलते हैं, completes by an object in one second. एक सेकंड में कोई भी ऑब्जेक्ट कितना वाइब्रेट हुआ, उसने कितनी ऑसिलेशन कंप्लीट की है, उसको हम फ्रीक्वेंसी कहते हैं। जैसे कि number of oscillation divided by total time. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल कि किसी ऑब्जेक्ट ने 80 टाइम्स वाइब्रेशन किया है एक सेकंड में, तो उसकी फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी? 80, यानी कि टोटल ऑसिलेशन और टोटल टाइम, टाइम सेकंड। अगर मैं कहूँ एक ऑसिलेशन कितने टाइम में होगा, तो उसको हम करेंगे वन अपॉन टी। ठीक है, तो फ्रीक्वेंसी और एम्पलीट्यूड दोनों ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है sound की क्वालिटी के लिए। कैसे, उसको हम आगे पढ़ेंगे। तो यहाँ पे देखिए, ये जो आप देख रहे हैं ये एम्पलीट्यूड बता रहा है, ठीक है, और ये टाइम, टाइम है, एम्पलीट्यूड है। देखिए यहाँ पे जितना ज्यादा ऊपर sound जाएगा, ये जितना ही ऊपर लेंथ जाएगी उसे हम एम्पलीट्यूड बोलेंगे, और जितनी जल्दी जल्दी, जितनी ज्यादा वो क्या करेगा, ऑसिलेशन करेगा, उसको हम फ्रीक्वेंसी बोलेंगे। देखिए यहाँ पे क्या है, फ्रीक्वेंसी कम है, इसको हम लो फ्रीक्वेंसी वाला बोलेंगे। इसमें फ्रीक्वेंसी थोड़ी सी ज्यादा है, इसमें बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंसी है। तो इन तीनों चीजों का इफेक्ट क्या होता है, इसको हम देखेंगे आगे। Time, time taken by an object और the particles of the medium for completing one oscillation. अब टाइम क्या है, एक ऑसिलेशन को पूरा करने में जो टाइम लगता है उसको हम टाइम पीरियड बोलते हैं। अब देखिए ये वेव लेंथ है, ठीक है, और ये एम्पलीट्यूड है, ठीक है, इसी को हम डिस्प्लेसमेंट बोल रहे हैं यहाँ पे। अब देखिए यहाँ से यहाँ तक कंप्लीट करने में, मतलब वापस अपनी पोजीशन में, देखो इससे इस पोजीशन में वापस आने में जो टाइम लगा उसको हम टाइम पीरियड बोलेंगे, ठीक है। और इसी टाइम पीरियड में ये जो हो रहा है ये ऑसिलेशन है, ठीक है। तो थ्री फैक्टर्स हैं किसी भी sound के लिए, और इन थ्री फैक्टर्स का कैसे इफेक्ट पड़ता है आगे देखिए। तो देखिए लाउडनेस और पिच दो क्वालिटी होती है sound की। एक तो sound लाउड होता है या स्लो होता है, उसकी पिच या तो हाई होती है, वो कम होती है। तो ये दोनों ही चीजें डिपेंड करती है एम्पलीट्यूड फ्रीक्वेंसी पे। वो कैसे करती है तो चलिए देखते हैं। Loudness of sound is the measurement of sound energy reaching the ear per second. एक सेकंड में जो, अ, sound हमारे कानों तक पहुंचती है उसे हम लाउडनेस बोलते हैं। अब लाउडनेस एंड सॉफ्टनेस देखो क्या है, डिपेंड करता है एम्पलीट्यूड पे।
ठीक है। Loudness of the sound is proportional to the square of the amplitude. क्या होता है, जो लाउडनेस है वो क्या है, वो प्रोपोर्शनेट होती है एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के, यानी कि एम्पलीट्यूड 2 है तो लाउडनेस 4 होगा। क्यों? एम्पलीट्यूड का स्क्वायर हमारा लाउडनेस होता है, तो जितना ज्यादा एम्पलीट्यूड होगा उसका दो गुना क्या होगा, लाउडनेस होगा। तो देखिए यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे एम्पलीट्यूड कम है, इसकी जो, अ, स्टार्टिंग है इसकी लेंथ कम है, इसकी जो है लेंथ ज्यादा है पहले वाले से, तो इसका जो है एम्पलीट्यूड ज्यादा है, तो इसका एम्पलीट्यूड ज्यादा होगा वो sound ज्यादा प्रोड्यूस करेगा। इसकी sound जो है, अ, इसकी सॉफ्ट होगी और इसकी लाउड होगी, इसकी आवाज तेज सुनाई देगी, इसकी कम। जितनी ज्यादा एम्पलीट्यूड हाई होगा उतना ज्यादा ही sound तेज सुनाई देगा। एम्पलीट्यूड कम होगा यानी कि वेवलेंथ की हाइट ज्यादा नहीं होगी तो sound सॉफ्ट होगा, ठीक है। उसके बाद पिच एंड श्रिलनेस। तो आपने देखा होगा कि अलग-अलग लोगों की, अलग-अलग एनिमल्स की, बर्ड्स की आवाज़ अलग-अलग होती है। फॉर एग्जांपल मैं गर्ल्स और बॉयज़ की ले लूँ तो गर्ल्स की आवाज़ जो है वो एकदम श्रिल होती है, मतलब एकदम तीखी होती है, पतली होती है, और बॉयज़ की जो है वो हार्ड होती है, मोटी आवाज़ होती है। तो उसे हम पिच कहते हैं। वो पिच कैसे डि-, डिसाइड होता है? वो पिच डिसाइड होता है फ्रीक्वेंसी से। देखो आवाज़ तेज या कम सुनाई दे रही है वो डिपेंड करता है एम्पलीट्यूड पे, और आवाज़ तीखी है, सॉफ्ट है या हार्ड है, अ, वो हमारा डिपेंड करता है पिच पे। तो कैसे, देखिए यहाँ पे देखें, pitch is the sensation brain interprets of the frequency of the emitted sound. किसी भी sound से जो फ्रीक्वेंसी निकलती है वो ही बताता है sound की पिच कैसी है। The pitch of the sound depends on the frequency. Frequency पर डिपेंड करता है पिच, मैंने अभी आपको बताया। Sound with the greater frequency shrillness and has a higher pitch. जिसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी उसकी पिच हाई होगी और वो आवाज तीखी और पतली होगी, और जिसकी फ्रीक्वेंसी लो होगी उसकी आवाज में श्रिलनेस कम होगी और वो आवाज मोटी होगी, लोअर पिच की होगी। तो देखिए यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे ए, यहाँ से यहाँ तक की टाइमिंग में देखो यहाँ जो ऑसिलेशन हुआ ये, और यहाँ जो आप देख रहे हैं यहाँ जल्दी जल्दी ऑसिलेशन हो रहा है, कम टाइम पीरियड में ज़्यादा मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी हो रही है, तो इसकी जो पिच होगी क्या होगी, हाई होगी, और इस तरीके की फ्रीक्वेंसी होती है गर्ल्स में, और ये फ्रीक्वेंसी आपकी होती है बॉयज़ में, ठीक है, जिसकी, अ, फ्रीक्वेंसी बहुत कम है, और जिसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है कम टाइम में वो वॉइस सॉफ्ट होती है, ये वॉइस बच्चों में होती है, ठीक है। तो इस तरीके के, अ, जो फैक्टर्स हैं वो डिसाइड करते हैं। तो एम्पलीट्यूड डिसाइड करेगा आवाज़ तेज़ है या सॉफ्ट है, और आपका जो फ्रीक्वेंसी है वो बताएगा कि आवाज़ आपकी श्रिल होगी या हार्ड होगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए हमने sound की क्वालिटी पढ़ ली, उसकी हाई पिच और लो पिच के बारे में पढ़ लिया। मैंने अभी आपको बताया sound की क्या होती है, ऑडिबल रेंज होती है, उसकी एम्पलीट्यूड हाई या लो होगी तो वो sound का क्या करेगा, रेंज डिसाइड करेगा। देखिए human ear can detect sound in the range 20 hertz से लेके 20,000 हर्ट्ज तक का sound जो है वो ऑडिबल होता है, यानी कि वो हम लोग सुन सकते हैं, हमारे कान उसको सुन सकते हैं। 20 हर्ट्ज से लेके 20,000 हर्ट्ज तक के बीच का जो sound होता है उसे हम सुन सकते हैं, जिसको हम ऑडिबल sound कहते हैं, म्यूजिक का, इंस्ट्रूमेंट का, क्रैकर का, ठीक है। यानी कि फ्रीक्वेंसी, ये फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। 20 से कम की फ्रीक्वेंसी को हम नहीं सुन सकते और 20,000 से ज्यादा की भी फ्रीक्वेंसी को हम नहीं सुन सकते, ठीक है। दे आर कॉल्ड इनऑडिबल, इनको हम कहते हैं इनऑडिबल sound, जो sound हमें सुनाई नहीं देता, ठीक है। इस तरीके के sound कुछ एनिमल सुन सकते हैं। देखिए बैट, ठीक है, bat calls are in the inaudible ultrasonic sound, ठीक है। ये हाई sound को 20,000 से ज्यादा की जो sound होती है फ्रीक्वेंसी वाली, इनको बैट सुन सकते हैं, डॉग सुन सकते हैं। डॉग जो है दोनों sound सुन सकते हैं, सुपरसोनिक भी और अल्ट्रासोनिक भी, ठीक है। तो जो sound बीस हज़-, बीस हर्ट्ज से कम के होते हैं वो भी सुन सकते हैं डॉग, और बीस से ज़्यादा, बीस हजार से ज़्यादा के होते हैं वो भी, ठीक है। बट ह्यूमन बीइंग जो है सिर्फ इस रेंज के बीच की ही sound को सुन सकते हैं, ठीक है। अल्ट्रासाउंड यानी कि 20,000 से ज़्यादा की जो sound होती है, बहुत ज़्यादा की sound, उन sound का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। इसी sound का यूज़ होता है अल्ट्रासाउंड मशीन में, बहुत जगहों पर इसका इस्तेमाल होता है। तो ये कुछ रेंज होती है, ठीक है। तो इसकी जो sound की रेंज है ये 20 से आपकी, अ, 20,000 हर्ट्ज तक होगी, ठीक है। ये जो है 20,000 से ऊपर की आवाज़ को निकालते हैं, उसके ऊपर की आवाज़ को ही सुनते हैं, ठीक है। तो ये ऑडिबल sound का रेंज होता है। अब देखिए, अ, म्यूज़िक क्या होता है। म्यूज़िक जो है, अ, प्लेजेंट sound होती है, वो sound जो हमें सुनने में अच्छी लगती है उसको प्लेजेंट sound कहते हैं। जैसे कि फ्लूट, गिटार, वायलिन, इन सब के जो साउंड्स होते हैं जो मेलोडियस होते हैं, मीठी साउंड्स होती हैं, ठीक है। और sound जो अनप्लेजेंट होता है, जो हमें पसंद नहीं आता, जो हमें इरिटेशन देते हैं, उन्हें हम नॉइज कहते हैं। sound टू टाइप्स के होते हैं, एक जो प्लेजेंट होता है जो हमें अच्छी लगती है, जैसे कि म्यूजिक सिस्टम, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट का, और दूसरे जो हमें इरिटेट करते हैं तो उन्हें हम नॉइज कहते हैं। तो ये दो टाइप्स के sound हैं, ठीक है। अब देखिए प्रेजेंस ऑफ एक्सेसिव और अनवांटेड साउंड्स, तो देखिए क्या है, जो बहुत ज्यादा तेज sound जिसका एम्पलीट्यूड बहुत ज़्यादा है और जो हमें अच्छे नहीं लगते, उन साउंड्स को हम बोलते हैं noise noise pollution. Excess sound, और वो sound कौन कौन से हो सकते हैं? व्हीकल्स के, ट्रैफिक ट्रैफिक सिग्नल पे आप देखेंगे व्हीकल्स के sound आते रहते हैं, फिर एक्सप्लोजन के, क्रैकर्स के sound होते हैं, मशीन के साउंड्स होते हैं, लाउड स्पीकर होते हैं, ठीक है। उसके अलावा कुछ मशीन्स होती हैं फैक्ट्रीज वगैरह में आपने देखा होगा, टीवी म्यूजिक सिस्टम के sound अगर हम हाई वॉल्यूम पे करके सुनेंगे, ठीक है, किचन में जो मिक्सर वगैरह होते हैं, कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स हैं वो जो हमारे कानों को इरिटेट करते हैं, जो अनप्लेजेंट है, जो सुनने में हमारे लिए अच्छे नहीं होते, तो वो सभी नॉइज़ पॉल्यूशन में आते हैं, ठीक है। और नॉइज़ पॉल्यूशन जो है बहुत ज़्यादा ही हार्मफुल होते हैं। कैसे? ये हमें एनएक्सिटी और स्ट्रेस देते हैं, इससे हमें जो है स्ट्रेस होता है, सर में दर्द होगा, घबराहट होती है, इससे बीपी का टेंशन भी होता है, नींद ना आने की प्रॉब्लम हो जाती है। और ज़्यादा देर तक हम इस तरीके के एनवायरनमेंट में रहते हैं, sound वाले, नॉइज़ वाले में, तो हमें जो है हियरिंग इम्पेयरमेंट भी हो सकता है, यानी कि हमें कानों से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, जिससे कि हम आगे भविष्य में ना सुन पाने जैसे प्रॉब्लम से क्या कर सकते हैं, फेस करना पड़ सकता है। तो ठीक है, तो देखिए कौन कौन से sound है और उसमें कैसे अवॉइड कर सकते हैं। देखिए industry and factory unit which produce a lot of noise should be step away from the residential area. इसलिए हमें सबसे पहला काम करना चाहिए कि जो हाँ हम रह रहे हैं उस एरिया से दूर होने चाहिए इंडस्ट्रीज और फैक्ट्रीज, क्योंकि उनसे आने वाले शोर जो है इरिटेट कर सकते हैं, अनप्लेजेंट होते हैं, ठीक है। Silencer should be install in aircraft industries, home appliances. घरों में जो किचन में हम चीज़ें यूज़ करते हैं, जो हम व्हीकल्स गाड़ियाँ यूज़ कर रहे हैं, उनके अंदर साइलेंसर का यूज़ होना चाहिए ताकि sound कम से कम प्रोड्यूस हो। Lots of tree should be built around such factories. Industries के आसपास हमें खूब सारे प्लांट्स लगाने चाहिए। क्यों? क्योंकि जो है वो प्रोटेक्ट करते हैं, sound को आने से ऑब्स्ट्रक्ट करते हैं, रोकते हैं, ठीक है। मिनिमम यूज करना चाहिए हॉर्न्स का व्हीकल में, ठीक है। लो वॉल्यूम पे टीवी म्यूजिक सिस्टम हमें चलाना चाहिए, ठीक है। क्रैकर्स का यूज हमें बहुत से बहुत कम से कम करना चाहिए, ठीक है। तो ये चैप्टर यहीं खत्म होता है। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा, ठीक है। Thanks, keep smiling, keep studying, thank you so much.